Hello friends, welcome to my channel passion for Greens. आज का ये छोटा सा वीडियो मेरे गार्डन अपडेट पर है कि समर सीज़न के बाद मेरे गार्डन का क्या हाल हुआ है और उसमें मैंने थोड़े से जो काम किए हैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। और यह सब करते हुए मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ कि मेरे बहुत से पौधे जो पूरे तरह ही ख़त्म हो गए और उनकी कटिंग तक नहीं बची। लेकिन प्रकृति का एक नियम है कि जब कुछ बहुत बुरा होता है तो उसके बाद बहुत अच्छा भी होता है। तो इसी तरह से अब बहुत तेज़ गर्मी के बाद हमारे पौधों के लिए बारिश आ गई है और जो हमारे लिए एक खुशखबरी भी लेकर आई है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। इस बार पूरे नॉर्थ इंडिया में जितनी गर्मी हुई है, पहले कभी नहीं हुई। टेम्परेचर 50 डिग्री से ऊपर पहुँच गया था तो पौधों का तो ये हाल होना ही था। सबसे पहले मैंने सफ़ाई करने का निर्णय लिया और सफ़ाई करते करते जो भी पौधे मुरझा गए थे या झुलस गए थे गर्मी से, उन्हें एकदम अलग कर दिया और सारे गमलों को हटा हटा कर अच्छे से झाड़ू के साथ वहाँ पर सफाई करी। ऐसा इसलिए भी किया क्योंकि अब बारिश आएगी तो इन पौधों की भी सफाई हो जाएगी और यहाँ पर जो कोई छोटे मोटे कीड़े मकोड़े वगैरह गमले के नीचे इकट्ठे हो जाते हैं वह भी दूर हो जाएंगे। कई बार छोटे छोटे कीड़े इन पौधों के नीचे अपना घर बना लेते हैं गर्मी के मारे, तो इस तरह से सफाई करने से वह समस्या भी दूर हो जाएगी। ये मेरे स्नेक प्लांट के सभी पौधे शेड के नीचे रखे हुए थे, इसलिए इन पर गर्मी का ज़्यादा असर नहीं हुआ। वैसे भी यह प्लांट बहुत हार्डी होते हैं। अब कुछ दिन बाद मैं इन पौधों में जो नए पप्स निकल आए हैं उन्हें निकाल कर इन पौधों को डिवाइड कर दूंगी। सो इस तरह से पूरी अच्छे से सफाई कर दी है इस जगह पर और देखिए अब देखने में कितना अच्छा लग रहा है, काफ़ी साफ़ सुथरा लग रहा है। उसके बाद बारी आई गार्डन के दूसरे कॉर्नर की, जहां पर मैंने सभी गमले अपने इस तरह के स्टैंड्स पर रखे हुए हैं और देखिए कितनी बुरी तरह से सारे पौधे झुलस गए हैं और मेरे थर्टी परसेंट जो प्लांट्स हैं वह बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं।
तो क्या अब बागवानी छोड़नी पड़ेगी?
ये गुलाब का पौधा भी डाईबैक हो गया है। इसमें baby sun rose, baby tear, dieffenbachia, बहुत सारे पौधों के जले हुए अवशेष बचे हैं। देखकर सच में बहुत ही मन ख़राब हो रखा है। और ये हैंगिंग बास्केट जो किसी समय हरियाली में लहला रही थी, अब देखिए बिल्कुल सुनसान सी लग रही हैं। सारा गार्डन एकदम वीरान सा लग रहा है। लेकिन जो पौधे हरे हैं, जो बचे हैं, अभी उनके साथ ही गुजारा करेंगे और नए पौधों को भी लगाएंगे।
इस तरह से भी इस कॉर्नर की पूरी साफ़ सफ़ाई हो गई है और थोड़ी सी सेटिंग भी करी है। अब बारी आई जो पौधे धूप में रखने हैं, उन्हें उठाकर मैंने एक एक करके ओपन एरिया में रखा है। और ये वो सभी गमले और ग्रो बैग हैं जिनमें कि मैंने प्लांट लगा रखे थे और अब वह पूरी तरह से झुलस गए हैं और ख़त्म हो गए हैं। अब इन सब की मिट्टी को मैं रीयूज़ करूँगी और रिसाइकल करूँगी। पौधों की जितनी भी सूखी पत्तियाँ थी, उन्हें मैंने इस तरह से एक बैग में भर लिया है, जिनसे कि मैं पत्तियों की खाद बना लूँगी। ये सब काम करने में मुझे दो दिन लग गए और अगली सुबह जब उठ के देखा तो वर्षा ऋतु का आगमन हमारे आँगन में हो चुका था। अच्छे से बारिश हुई है और सारे पौधे मेरे एक बार फिर से लहलहा उठे हैं। उनके चेहरे पे बहुत ही रौनक दिखने को मिल रही है। हम प्लांट्स को हेल्दी रखने के लिए कितने ही फर्टिलाइज़र और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देते हैं, लेकिन जो एक बारिश का असर इन पौधों पर देखने को मिला है, वह बिल्कुल एक चमत्कार सा है और एक ही बारिश में इन पौधों का कायाकल्प हो गया है। बारिश के इस पानी को मैंने इस तरह से एक टब में भी स्टोर कर लिया है, जिसे मैं अपने इंडोर प्लांट्स में और जो मेरे पौधे बालकनी में रखे हैं, उन्हें भी अच्छी तरह से दे सकूँगी। इन पौधों को भी नेचुरल न्यूट्रिएंट्स सभी मिल जाएँगे और उनकी भी हेल्थ और अच्छी हो जाएगी। ये मेरे बड़े बड़े कैक्टस के पौधे हैं और अडेनियम्स तथा स्नेक प्लांट हैं। इन्हें मैंने अभी बाहर ही रखा है ताकि एक दो बारिश तो इन पर पड़ने देंगे, उसके बाद मैं उन्हें उठाकर शेड वाली जगह पे रख दूँगी। तो सारी जो बगिया है दोबारा से थोड़ी सी हरी भरी लगने लग गई है। सभी पौधों में नए नए फुटाव आ गए हैं नई नई ग्रोथ शुरू हो गई है और देखिए ये बोगनविलिया में भी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। ये मेरा देसी गुड़हल का प्लांट है, इसमें भी नई ग्रोथ शुरू हो गई है और थोड़ी थोड़ी कलियाँ भी बनने लग गई हैं। ये देखिए बोगनविलिया के फ्लावरिंग की शुरुआत हो गई है और गुच्छे भर भर के फूल बनने शुरू हो गए हैं। इसी तरह से मेरे कड़ी पत्ते के पौधे में भी नीचे से नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और इन्हें मैं इसी में ग्रो होने दूँगी ताकि मेरा प्लांट ज़्यादा बुशी बन सके। मेरे कड़ी पत्ते के इस प्लांट की स्टेम थोड़ी लंबी हो गई है और इसकी टॉप पर इस तरह से छतरी नुमा ग्रोथ हो गई है। तो मैं इसे थोड़े टाइम बाद ट्रिम कर दूँगी और इससे भी इसी प्लांट में लगा दूँगी। बोगनविलिया के भी मेरे पास पाँच छः प्लांट्स हैं जिनमें अलग अलग रंग के फ्लावरिंग होती है। तो सभी प्लांट्स में अच्छी सी ग्रोथ शुरू हो गई है। ये कुछ ड्राई फ्लावर्स हैं जो कि स्पेंट हो गए हैं। तो इन्हें मैं इस तरह से काट रही हूँ क्योंकि कई बार इन फूलों पर पानी टिका रह जाता है और फंगस का खतरा बन जाता है। सो इन पौधों को फंगस से बचाने के लिए इस तरह की क्लीनिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। अभी इन पौधों में जो ग्रोथ स्टार्ट हुई है, वह भी इस पौधे को थोड़ा डी शेप कर रही है। तो थोड़े टाइम बाद मैं इसकी ट्रिमिंग भी करूँगी ताकि इस प्लांट को मैं एक प्रॉपर शेप दे सकूँ। इस तरह से जो लंबी लंबी टहनियाँ हैं, उन्हें काट देंगे ताकि पौधे में जो अच्छी सी शेप है वह आ जाएगी और जब उसमें भरकर फ्लावरिंग होगी तो पौधा एक बहुत ही अच्छी लुक देगा।
ये मेरे मैक्सिकन पिटूनिया के प्लांट हैं, जो कि फिर से हरे भरे हो गए हैं और इनमें किसी किसी में फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। ये मधुमालती देखिए कितने चमकदार और हरे रंग के पत्ते इसमें आए हैं। अभी जल्दी ही इनमें भी फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। सो बारिश आते ही सभी पौधे एकदम से मुस्कुरा उठे हैं और ये तो देखिए फूलों से भर गए हैं हमारे पोर्टुलाका। और ये मेरा स्पाइडर लिली का प्लांट है, जिसे मैंने चार महीने पहले ही ख़रीदा था और अभी इसमें पहली बार फ्लावरिंग हुई है। देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है स्पाइडर लिली में। और रेन लिली की तो बात ही क्या है, बारिश का तो राजा है रेन लिली और पूरे गार्डन को अच्छे से सुंदर से सजा दिया है मेरी रेन लिली प्लांट ने। सो फ्रेंड्स, आई होप ये छोटा सा गार्डन अपडेट आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.